दोस्तों, अक्सर आपने एक चीज नोटिस की होगी कि जब भी आपका कोई दोस्त एक नया मोबाइल खरीदता है तो उसके स्पेसिफिकेशन बताते के टाइम में वो एक चीज ज्यादा बोलता है कि यार इसमें HEXACORE प्रोसेसर है या फिर इसमें OCTACORE प्रोसेसर है। और अगर उसी टाइम पे आप यही बोल दो कि ठीक है भाई OCTACORE प्रोसेसर है, लेकिन OCTACORE प्रोसेसर होता क्या है या फिर ये मोबाइल में लगे होने की वजह से हमारा क्या फायदा है, तो उस टाइम पे आपका जो दोस्त है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि यार इसका मैं रिप्लाई क्या करूं। इसी तरीके से अगर हम डेली लाइफ में बात करें जहां पे हम कई बार मोबाइल से लेने जाते हैं या फिर लैपटॉप से लेने जाते हैं और वहां पे ये चीज मेंशन होती है कि इसमें इतने सारे कोर्स हैं या फिर इसमें चार core है, इसमें छह core है, इसमें आठ core है। इसके साथ ही कहीं पे लिखा हुआ मिलेगा आपको क्वाड core, HEXACORE या फिर OCTACORE. और उस टाइम पे भी हमें पता नहीं होता कि इनका मीनिंग क्या है या फिर इनके बेनिफिट्स क्या हैं जिसकी वजह से हमें इसे लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो अगर आज के इस वीडियो की हम बात करें तो आज के इस वीडियो में हम इन डिटेल समझने वाले हैं कि कोर्स का एक्चुअल क्या वर्क होता है प्रोसेसर के साथ में। इसके साथ ही में इसके जो डिफरेंट टर्म्स है लाइक HEXACORE, OCTACORE या फिर DECACORE, इनमें क्या चीजें होती हैं जिसकी वजह से ये आपके प्रोसेसर के लिए या फिर आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इसके साथ ही Threads भी एक टर्म होता है जो कि प्रोसेसर्स में ऐड होता है। जब भी आप प्रोसेसर के स्पेसिफिकेशन देखोगे तो वहां पे एक टर्म और मेंशन होगा जो कि है thread. तो आज के इस वीडियो में हम ये भी समझेंगे कि Threads का क्या रोल प्ले होता है कोर्स के साथ में। इसके साथ ही इस वीडियो के एंड में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप एक वीडियो एडिटिंग के पर्पज से या फिर मान लो कोडिंग के पर्पज से या फिर नॉर्मल गेमिंग के पर्पज से आप एक प्रोसेसर ढूंढ रहे हो तो उसमें आपको कौन सा core चूज करना चाहिए, क्या आपको वहां पे OCTACORE चूज करना चाहिए या फिर आपको HEXACORE चूज करना चाहिए या फिर आपको DECACORE चूज करना चाहिए। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि जितने ज्यादा कोर्स होते हैं या फिर कोर्स में जितने ज्यादा वेरिएंट्स होते हैं उसके हिसाब से प्राइस डिफरेंशिएशन भी बहुत ज्यादा होता है। तो इसलिए भी आपके लिए जानना जरूरी है कि आपकी रिक्वायरमेंट के बिहाफ पे आपको कौन सा core चूज करना चाहिए। तो एक बात तो क्लियर है कि जो वीडियो है ये आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। आपसे बस इतने से रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे क्लियर करते हैं सबसे पहले टर्म को कि core एक्चुअल में होता क्या है। तो देखो, अगर आसान भाषा में मैं आपको बताऊं तो core का मतलब है CPU के अंदर एक और CPU। आप बोलोगे ये क्या बात हुई कि मतलब एक प्रोसेसर या एक CPU के अंदर एक और CPU, ये कैसे? देखो इस पॉइंट को थोड़ा हम क्लियर करते हैं। देखो नॉर्मली क्या है, अगर आज से तीस साल पहले की बात करें तो तीस साल पहले वाला जो कंप्यूटर है, अगर आपने कभी ना कभी गूगल पे, यूट्यूब पे कहीं देखा हो तो आपने देखा होगा कि वो बहुत ही सिंपल होते थे, जिनमें नॉर्मली मैथमेटिकल एक्शन किया जा रहा है या फिर मान लो कि उसमें नॉर्मल सिंगल एक्टिविटी की जा रही है, जो कि बहुत ही सिंपल एक्टिविटी होती थी। आज के कंपैरिजन में आप देखोगे तो यहाँ पे हम वीडियो गेम भी चला रहे हैं, हम यहाँ पे फोटोशॉप भी यूज कर रहे हैं, हम यहाँ पे एडिटिंग भी कर रहे हैं, उसके अलावा गूगल भी ओपन किया हुआ है, उसके अलावा कोई मीडिया फाइल भी हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि हम मल्टीपल चीजें कर रहे हैं आज की डेट में। लेकिन अगर हम पहले की बात करें तो पहले क्या होता था कि जो कंप्यूटर्स होते थे उसमें सिंगल एक्टिविटीज होती थी, जिसके लिए जो एक CPU होता था वो काफी रहता था, यानी कि जो एक सिंगल प्रोसेसर है वो काफी रहता था।
और उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती थी। लेकिन टाइम टू टाइम जैसे बढ़ता गया तो उसी तरीके से अलग अलग सॉफ्टवेयर आने लगे अलग अलग टास्क आने लग गए, जिसके बाद ये नोटिस किया गया कि इस एक CPU, एक processor पे बहुत लोड पड़ रहा है और जिसकी वजह से कंप्यूटर हैंग एंड हीट होने लग रहा है। तो उन्होंने बोला कि यार हम अगर दो processor लगा दें, जैसे मान लो कि एक processor है और एक processor और लगा देते हैं, तो यहाँ पे चीजें डिवाइड हो जाएंगे, थोड़ा लोड इस पे पड़ेगा, थोड़ा लोड इस पे पड़ेगा। लेकिन उससे क्या होता है कि एक तो हार्डवेयर कंपोनेंट बढ़ जाते और दूसरा उसकी कॉस्टिंग भी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए क्या किया गया कि एक processor के अंदर एक नया कंपोनेंट ऐड किया गया जो कि है कोर्स। यानी कि अगर हम बात करें ये जो core है ये क्या है, CPU के अंदर एक CPU है। अभी नॉर्मली ऑन स्क्रीन आप यहाँ पे processor देख पा रहे होंगे और इसमें जो ये कंपोनेंट आप देख पा रहे हैं इसी को हम core कहते हैं। और ये एक तरीके का फिजिकल कंपोनेंट होता है इस processor के अंदर में। तो यहाँ पे अगर हम core की बात करें तो वो क्या है, वो CPU के अंदर एक और CPU है, यानी इस processor के अंदर एक और processor है जो कि मल्टीटास्किंग के लिए बनाया जाता है। अब ये वर्क कैसे करेगा, जैसे मान लो कि यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पे टाइपिंग मास्टर चला रहा हूँ और मान लो कि मैं यहाँ पे एक और एप्लीकेशन चला रहा हूँ। तो पहले क्या होता कि सिर्फ मैं एक टास्क कर सकता था सिंगल core के साथ में, लेकिन अब अगर मैं मल्टीटास्किंग करता हूँ तो वो क्या करेगा कि जितना लोड एक processor को हम दे सकते हैं उतना हमने दे दिया इसको, और जो भी हम दूसरा टास्क कर रहे हैं उसका लोड हम दे देंगे दूसरे वाले core पे। आई होप कि आप पॉइंट समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बोल दूं कि डुअल core CPU है, डुअल का मतलब क्या हुआ कि दो core CPU है, यानी कि जो processor है इसमें दो कोर्स है, यानी कि एक लोड ये वाला core ले सकता है, एक लोड ये वाला core ले सकता है। इसी की जगह अगर हम बात करें क्वाड core processor की, जिसमें कितने कोर्स होते हैं, चार core होते हैं, तो इसमें आपकी मल्टीटास्किंग की जो लेवलिंग है वो और ज्यादा बढ़ जाती है। अगर हम hexacore की बात करें तो इसके अंदर होते हैं छह कोर्स, यानी कि आपकी मल्टीटास्किंग की लेवल छह गुना बढ़ जाती है। आपके पास छह सीपीयूज हैं जो कि अलग अलग टास्क को कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे बात करें डुअल core, तो डुअल core का मतलब है यहाँ पे दो कोर्स, यानी कि एक CPU के यहाँ पे दो हाथ है और ये दो हाथों से यहाँ पे काम कर सकता है। अगर हम बात करें क्वाड core की तो इसका मतलब है कि चार कोर्स, यानी कि उस CPU के चार हाथ है, एक हाथ से ये काम करा लो, एक से ये, एक से ये, एक से। और अगर बात करें hexacore, it means इसके पास छह हाथ है। अगर हम बात करें OCTACORE तो it means इसके पास आठ हाथ है। ऑक्टा का मतलब हुआ एट, हेक्सा का मतलब हुआ सिक्स और डेका का मतलब हुआ टेन। तो आज के टाइम में अगर आपको हाई गेमिंग करनी है, चीजें करनी है, तो वहां पे ज्यादातर जो आप लैपटॉप्स देखोगे उनमें मेंशन होगा DECACORE. तो DECACORE काफी हाई टास्किंग के लिए, इवन जैसे मैं बात करूं जो गेमिंग्स वगैरह होते हैं उनके लिए डेका कोर्स का यूज किया जाता है। तो आसान भाषा में आप ये समझो कि CPU के अंदर हमने एक और CPU को बिल्ड किया जिसको हम बोल रहे हैं core. तो अगर आप एक मोबाइल ले रहे हो जिसके अंदर hexacore मेंशन है और आप ये कह रहे हो कि hexacore है, it means इसके अंदर कितने कोर्स है, छह कोर्स है, यानी कि जो ये processor है इसके अंदर छह सीपीयूज की पावर है। और ये एक तरीके से आप ये समझ लो कि इसके छह हाथ हैं और छह हाथ से आप जितनी भी मल्टीटास्किंग कर रहे हो उसके हिसाब से आप इसे मैनेज कर सकते हो।
अब आपके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि सर कई बार तो मैंने छह से ज्यादा एप्लीकेशन चला रखी है, मैंने दस दस चीजें चला रखी है, तब भी मेरा फोन चल रहा है या तब भी मेरा सिस्टम चल रहा है। तो ये आपके माइंड में भी एक डाउट आ रहा होगा कि आपने छह कोर्स बोले मतलब छह टास्क करूंगा मैं, ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पे पॉइंट को क्लियर करते हैं। जिस तरीके से हमने यहाँ पे core को समझा उसी तरीके से core से रिलेटेड एक टर्म और होता है जो कि होता है thread. नॉर्मली अभी आप लैपटॉप लोगे या फिर मान लो फोन लोगे तो उसमें मेंशन होता है कि ये HEXACORE है सिक्स Threads के साथ में, या फिर मान लो ये OCTACORE है एट Threads के साथ में, सिक्स Threads के साथ में। तो यहाँ पे एक और टर्म आ जाता है जो कि होता है thread. अब ये thread क्या करता है, और thread जो है वो कोई फिजिकल कंपोनेंट नहीं है, वो एक तरीके का वर्चुअल कंपोनेंट है जो कि core का पार्ट है। नॉर्मली जैसे हमने देखा processor का पार्ट क्या है core, और core का पार्ट क्या है यहाँ पे thread. अब ये thread करता क्या, देखो जैसे मान लो कि मेरा जो एक यहाँ पे OCTACORE processor है मेरे पास, तो इसमें मेरे पास आठ हाथ है। अब इस हाथ में काफी ज्यादा ताकत है, और अगर मैं बोलूं कि मुझे मान लो कि यहाँ पे ये रिमोट को उठाना है, तो इस हाथ की एबिलिटी के हिसाब से रिमोट बहुत हल्का है, मैं तो इससे ये मार्कर भी उठा सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ तो मान लो मैं मार्कर भी उठा सकता हूँ, और मेरे पास कीज है तो मैं तीन चार चीजें और उठा सकता हूँ। तो thread एक्चुअल में करता क्या है कि वो इस हाथ को सपोर्ट करेगा, यानी कि core को सपोर्ट करेगा। वो बोलेगा कि भाई आपको इतनी पावर की जरूरत है तो इतने पावर से आप ये उठा लो, और अगर कोई दूसरा आप टास्क कर रहे हो तो वो भी आप इसी के साथ उठा लो। एग्जाम्पल के लिए मान लो कि मैंने मार्कर भी उठा लिया और मैंने यहाँ पे रिमोट भी उठा लिया। तो thread बेसिकली में करता क्या है कि वो core को सपोर्ट करता है। जैसे कि मान लो कि आपके पास HEXACORE है, तो आपने यहाँ पे गैलरी ओपन की हुई है, तो थोड़ा सा पावर यहाँ पे दे दिया, thread ने मदद करी, थोड़ा सा पावर यहाँ लग गया। फिर आपने यहाँ पे एमएक्स प्लेयर चला लिया, थोड़ा सा पावर वहां चला गया। फिर आपने कोई चीज और चला ली, थोड़ा पावर उसमें चला गया। तो यहाँ पे आपका जो एक ही हाथ है, कहने का मतलब जो एक ही core है, उसी से ये तीनों टास्क हो रहे हैं। यहाँ पे हमें जो पांच कोर्स हमारे बचे हैं उनको यहाँ इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं है। आप पॉइंट समझ पा रहे हो? तो यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि आपका जो एक core है उसका मतलब ये नहीं कि वो सिर्फ एक ही टास्क करेगा, वो मल्टीटास्किंग कर सकता है, जहां पे जितने पावर की जरूरत है उतना यूज होगा, एंड वो बाकी को सपोर्ट करेगा दूसरे काम करने में। तो इस तरीके से आप 6, 10, 12 जितने भी टास्क चला रहे हो वो अगर उन कोर्स के बिहाफ पे सुटेबल होगा, जितने उस कोर्स की कैपेबिलिटी है उसके बिहाफ पर वो वहां पे वर्क करेगा। और जो Threads हैं वो core को सपोर्ट करते हैं कि वो किस तरीके से लोड्स को डिवाइड करें और किस तरीके से लोड्स की एबिलिटी को मैनेज करें। आई होप कि कोर्स क्या कर रहे हैं एंड Threads क्या कर रहे हैं वो पॉइंट आपको क्लियर हो पा रहा हो। सो आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा कि कोर्स क्या है। Core CPU के अंदर में ही एक और CPU है, और कोर्स का मतलब है कि यहाँ पे कितने लेवल ऑफ CPU है। अगर मान लो कि ये डुअल core है यानी कि दो लेवल ऑफ CPU है, अगर यहाँ पे क्वाड core है तो चार लेवल है इसका, अगर ये HEXACORE है इट मीन्स छह लेवल है, OCTACORE यानी आठ और DECACORE यानी टेन।
अब यहाँ पे बात करते हैं कि अगर आप ये सोच रहे हो कि आपको एडिटिंग के लिए, फोटोशॉप के लिए, नॉर्मल कोडिंग के लिए अगर आप एक लैपटॉप ले रहे हो तो उसके लिए आपको कितने लेवल ऑफ कोर्स की जरूरत है। तो देखो नॉर्मली अगर हम डुअल कोर या क्वाड कोर की बात करें तो वो यूज किया जाता है नॉर्मल एक्टिविटीज के लिए, लाइक मैं एमएस ऑफिस यूज कर रहा हूँ या फिर नॉर्मल छोटे मोटे सॉफ्टवेयर टाइपिंग मास्टर जैसे कोई भी छोटे सॉफ्टवेयर हो गए उनके लिए वो क्वाइट इनफ है। तो डुअल कोर और क्वाड कोर जो है वो बेसिक के लिए यूज होते हैं। लेकिन अगर आप एडिटिंग कर रहे हो, अगर आप मान लो कि यहाँ पे फोटोशॉप वगैरह यूज कर रहे हो, रेंडरिंग कर रहे हो, आप गेम चला रहे हो, तो आपका जो प्रोसेसर है वो मिनिमम HEXACORE नहीं तो OCTACORE जरूर होना चाहिए। ये चीज आपको जरूर ध्यान रखनी है। और अगर आप बहुत ही हाई लेवल टास्क करने जा रहे हो, बहुत ही हाई लेवल ऑफ रेंडरिंग है, तो फिर आपको वहां पे DECACORE चूज करना चाहिए। इवन कई बार आप लैपटॉप्स वगैरह देखोगे तो उसमें भी आपको DECACORE मेंशन हो जाएगा। ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे होंगे कि ये जो कुछ लैपटॉप्स है, अगर आप इनके स्पेसिफिकेशन देखोगे तो वहां पे भी आपको DECACORE देखने को मिल जाएगा। सो आई होप कि दोस्तों core क्या होता है और एक core का क्या रोल प्ले होता है प्रोसेसर के साथ वो आपको क्लियर हुआ हो। और अब अगर आप मोबाइल ले रहे हो या लैपटॉप ले रहे हो तो शायद अब आप सही डिसीजन ले पाओ कि क्यों कोर्स का रोल प्ले कितना इंपॉर्टेंट है और किस तरीके का core आपको चूज करना चाहिए आपके रिक्वायरमेंट के बिहाफ पे। आशा करता हूं दोस्तों कि ये जो ट्यूटोरियल है आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।